हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? तो बच्चों अभी तक हम लोग सॉल्यूशंस की Colligative properties डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हम लोगों ने दो Colligative properties पढ़ ली है। सबसे पहला था relative lowering in vapour pressure, second हम लोगों ने Elevation in boiling point के बारे में पढ़ लिया है। जल्दी जल्दी हम लोग इनके फॉर्मूलाज लिख लेते हैं ताकि आप लोगों के जल्दी से वो फॉर्मूलाज रिवाइज हो जाए एंड then हम लोग आगे के बारे में डिस्कस करें, है ना। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी थी आर एल वी पी, यानी कि relative lowering in vapour pressure. उसका फॉर्मूला था कैलकुलेट करने का P one naught minus P S divided by P one naught is equal to chi two, यानी कि मोल फ्रैक्शन ऑफ solute. तो ये पहली Colligative प्रॉपर्टी थी। दूसरी Colligative प्रॉपर्टी थी elevation in boiling point. Elevation in boiling point, किसी भी solvent के अंदर अगर मैंने नॉन वोलेटाइल solute डाला तो उसका boiling point बढ़ जाता है, इसीलिए Colligative प्रॉपर्टी का नाम रखा गया Elevation in boiling point. और Colligative प्रॉपर्टी थी delta T B is equal to K B multiplied by molality, है ना। और के बी क्या होता है? मोलल Elevation constant. और के बी की कुछ यूनिट होती है, तो जल्दी से मुझे आंसर बता दो कमेंट सेक्शन में कि केबी की मोलल Elevation constant की, या फिर जिसको हम लोग इब्यूलियोस्कोपिक constant बोलते हैं, उसकी यूनिट क्या होती है। लास्ट क्लास में मैंने आप लोगों को बताया था, है ना। लास्ट क्लास में कुछ न्यूमेरिकल्स भी डिस्कस किए थे। स्मॉल एम होता है यहाँ पे मोलालिटी। जल्दी से बताइए मुझे केबी की यूनिट क्या होती है। और डेल्टा टीबी के बारे में मैंने एक छोटी सी बात बोली थी कि ये डेल्टा टीबी क्या है, टेम्परेचर का डिफरेंस। तो चाहे ये डिफरेंस डिग्री सेल्सियस में हो या फिर ये डिफरेंस कैल्विन में हो, तो डिफरेंस तो डिफरेंस ही होता है ना। तो यूनिट की चिंता नहीं करनी है, बस केबी की यूनिट का ध्यान रखना है। और केबी की यूनिट होती है कैल्विन किलोग्राम्स पर मोल, है ना। ये सारी कहानी हम लोग लास्ट क्लास में डिस्कस कर चुके थे। तो किसी भी solvent के अंदर अगर नॉन वोलेटाइल solute डालती हूँ, उसका vapour pressure डिक्रीज हो जाता है और उसका boiling point बढ़ जाता है ना। बहुत अच्छे से समझा था ये हम लोगों ने। अब उसके बाद एक ग्राफ था जो रह गया था इस प्रॉपर्टी से रिलेटेड, पहले उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो बच्चों देखो, मेरे पास क्या था, पहले solvent था। तो जरा ध्यान से सुनना और ध्यान से समझना इस ग्राफ को, क्योंकि अगर पहली बारी में समझ आ गया ना तो इसकी अगली Colligative प्रॉपर्टी का ग्राफ समझने में भी कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो इसीलिए इसको जरा ध्यान से समझो। देखो मेरे पास क्या था, पहले solvent था, फिर solvent के अंदर मैंने क्या किया, नॉन वोलेटाइल solute डाला। नॉन वोलेटाइल solute डाला तो क्या बन गया, सॉल्यूशन बन गया, है ना, सॉल्यूशन बन गया। तो solvent का कुछ vapour pressure, सॉल्यूशन का कुछ vapour pressure, और हमें पता है कि जो solvent का vapour pressure होता है वो सॉल्यूशन के vapour pressure से ज्यादा होता है। तो बेसिकली boiling point के लिए मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, vapour pressure versus temperature curve draw कर रही हूँ, है ना। Vapour pressure versus temperature curve draw कर रही हूँ, है ना। अभी इस ग्राफ को छुपा देते हैं, ठीक है। छुपा क्यों देते हैं? क्योंकि हम खुद ड्रॉ करेंगे ना और फिर बाद में इस पे आएंगे तो आपको दिख जाएगा। अभी बना हुआ दिख रहा है तो बड़ा कंफ्यूजिंग सा लगेगा, है ना। तो हमें क्या करना है, सुनो जरा, हमें ड्रॉ करना है curve vapour pressure versus temperature. Vapour pressure और टेम्परेचर का कर्व हम लोगों को ड्रॉ करना है, है ना। अब ये बताओ, अगर टेम्परेचर बढ़ाऊंगी तो vapour pressure बढ़ेगा या फिर कम होगा? जल्दी से बताइए मुझे। अगर टेम्परेचर बढ़ाऊंगी तो vapour pressure बढ़ेगा या फिर कम होगा? अरे भाई, अगर टेम्परेचर बढ़ाऊंगी तो वेपर ज्यादा बनेंगे ना, जितने ज्यादा वेपर्स बनेंगे उतना ज्यादा वो प्रेशर लगाएंगे और vapour pressure भी बढ़ जाएगा, है ना। वेरी गुड, बहुत सही। तो टेम्परेचर बढ़ाने पर vapour pressure नाम की चीज बढ़ती है, vapour pressure बढ़ता है। तो अगर मैं एक्स एक्सिस पे टेम्परेचर लूं, ध्यान से सुनना बेटा जी, अगर मैं एक्स एक्सिस पे टेम्परेचर लूं और मैं वाई एक्सिस पे vapour pressure लूं, एक्स एक्सिस पे टेम्परेचर लूं और वाई एक्सिस पे मैं अगर, अ, vapour pressure लूं, तो हमने देखा कि दोनों ना आपस में एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। टेम्परेचर बढ़ रहा है तो vapour pressure बढ़ रहा है। क्यों बढ़ रहा है? वेपर्स ज्यादा बनेंगे, वेपर्स ज्यादा बनेंगे, और अगर वेपर ज्यादा बनेंगे तो वो ज्यादा प्रेशर लगाएंगे तो vapour pressure बढ़ जाएगा। तो मुझे क्या करना है, मुझे vapour pressure versus temperature का ग्राफ ड्रॉ करना है, है ना। तो देखो दो चीजें हैं बेटा जी मेरे पास, एक तो solvent है और एक सॉल्यूशन है, है ना। तो क्योंकि दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है vapour pressure और टेम्परेचर, तो टेम्परेचर बढ़ेगा तो vapour pressure बढ़ेगा। तो ग्राफ ना कुछ वैसे तो सीधा आना चाहिए, लेकिन क्योंकि कुछ अमाउंट ऑफ लाइक उसमें कुछ अमाउंट ऑफ ऐसा कुछ होता है जिसकी वजह से ग्राफ प्योरली सीधा नहीं आता, वो कुछ इस तरीके का आता है, है ना। तो अगर मैं बोल दूं कि ये मेरे पास क्या है बेटा जी, solvent का vapour pressure है, है ना। अब मुझे solvent के अलावा मुझे ना सॉल्यूशन के vapour pressure की भी बात करनी है, है ना। तो हम सभी को पता है कि सॉल्यूशन का vapour pressure solvent के vapour pressure से कम होता है। सॉल्यूशन का vapour pressure solvent के vapour pressure से कम होता है। तो अगर सॉल्यूशन का vapour pressure solvent के vapour pressure से कम है तो अब जो नया ग्राफ आएगा वो इस पहले वाले ग्राफ के नीचे आना चाहिए या ऊपर आना चाहिए? ग्राफ इधर आना चाहिए या फिर इधर आना चाहिए?
ए पॉइंट पे आना चाहिए या फिर बी पे आना चाहिए? जल्दी से बताइए मुझे आंसर। अगर मैं सॉल्यूशन का vapour pressure दिखाना चाहूं इस ग्राफ में तो वो solvent वाले कर्व के नीचे आएगा या फिर ऊपर आएगा, है ना। आप लोगों को बस इतना बताना है कि वो ए वाली जगह पे आएगा या फिर वो बी वाली जगह पे आएगा। हमें सो बस इतना पता है कि vapour pressure ऑफ सॉल्यूशन जो है ना वो vapour pressure ऑफ solvent से कम है, है ना। अब वाई एक्सिस पे क्या है, vapour pressure, तो solvent का vapour pressure इधर है, सॉल्यूशन का उससे कम होगा, मतलब कि उससे नीचे आएगा ना, यानी कि बी वाली जगह पे आएगा। वेरी गुड, बहुत सारे बच्चों ने सही आंसर दिया है। vapour pressure कहाँ आएगा, बी वाली जगह पे आएगा, यानी कि ये बी पॉइंट क्या बताएगा बेटा जी, सॉल्यूशन का वेपर, जो ये बी कर्व है ना वो सॉल्यूशन का vapour pressure बताएगा। तो मैंने इस ग्राफ के अंदर solvent का vapour pressure कर्व ड्रॉ कर दिया, सॉल्यूशन का vapour pressure कर्व ड्रॉ कर दिया, लेकिन मुझे तो boiling point के बारे में बात करी थी। तो बच्चों पिछली क्लास में मैंने आप लोगों को boiling point की एक डेफिनेशन बताई थी और बोला था वो जो फर्जी डेफिनेशन है कि जिस टेम्परेचर पे लिक्विड वेपर में बदल रहा है उसको भूल जाओ। उसके अलावा जो मैंने डेफिनेशन बताई थी वो डेफिनेशन क्या थी कि जिस टेम्परेचर पे लिक्विड का vapour pressure, vapour pressure of liquid is equal to vapour pressure of liquid का vapour pressure किसके इक्वल होगा, वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल होगा। किसके इक्वल होगा, वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल होगा। उसी टेम्परेचर को हम लोग boiling point बोलेंगे। क्या बोलेंगे बेटा जी, boiling point बोलेंगे, है ना। अब सपोज करो इस ग्राफ के अंदर जो ये वाला पॉइंट है ना, ये वन एटमॉस्फेयर दिखा रहा है। ये जो मैंने अब पॉइंट बनाया ये वन एटमॉस्फेयर है, है ना। तो solvent का अगर मुझे boiling point चाहिए तो solvent का vapour pressure जब वन एटमॉस्फेयर के इक्वल होगा उस टेम्परेचर पे वो boiling point होगा, है ना। अब solvent का vapour pressure जरा ध्यान से सुनना, अब मैं बड़ी ही सुंदर सी इमेज बनाने वाली हूं तो जरा ध्यान से सुनना। देखो अगर solvent का vapour pressure इस वन एटमॉस्फेयर के इक्वल आ जाए, यानी कि ये जो पॉइंट है मेरे पास, जो मैंने अभी सर्कल बताया, vapour pressure solvent का क्या है, ये कर्व ही तो उसके सारे vapour pressure के पॉइंट्स है। जब ये वन एटमॉस्फेयर के इक्वल होगा तो जिस टेम्परेचर पे ऐसा होगा वो टेम्परेचर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा उसका boiling point. क्या हो जाएगा, उसका boiling point हो जाएगा। तो आप देख सकते हो कि वन एटमॉस्फेयर, देख सकते हो कि वन एटमॉस्फेयर प्रेशर पे solvent का जो vapour pressure है वो वो solvent का vapour pressure वन एटमॉस्फेयर के इक्वल है और जिस टेम्परेचर पे ऐसा हो रहा है वो टेम्परेचर क्या हो जाएगा? Boiling point of solvent. क्या हो जाएगा? Boiling point of solvent. तो ये जो टेम्परेचर एक्स एक्सिस पे आया, ये पॉइंट क्या हो जाएगा? Boiling point of solvent. क्या हो जाएगा? Boiling point of solvent. और प्योर solvent के boiling point को हम लोग टीबी नॉट से लिखते हैं। किससे लिखते हैं? टीबी नॉट से लिखते हैं ना। जल्दी से बताओ अगर इसमें कोई डाउट है तो। मैंने कुछ भी नहीं किया, मैंने solvent का कर्व बनाया, सॉल्यूशन का कर्व बनाया। मुझे ग्राफ के अंदर ना solvent का boiling point देखना था, उसका टेम्परेचर देखना था। तो टेम्परेचर तो एक्स एक्सिस पे है, तो बस एक्स एक्सिस पे मुझे वो पॉइंट ढूंढना है जिस पे solvent का vapour pressure वन एटमॉस्फेयर के इक्वल हो। अब आप देख सकते हो कि इस पॉइंट पे ये वन एटमॉस्फेयर के इक्वल आ रहा है, है ना। इस पॉइंट पे ये वन एटमॉस्फेयर के इक्वल आ रहा है, तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग उसको एक्स एक्सिस तक मैं एक्सटेंड कर गई और मेरे पास क्या आ गया? टीबी नॉट आ गया, है ना। सिमिलरली बेटा जी, अगर मैं सॉल्यूशन का boiling point देखना चाहूं, सॉल्यूशन का boiling point देखना चाहूं, तो सॉल्यूशन के boiling point में देखो, अगर मैं इसको फिर से एक्सटेंड करूं तो सॉल्यूशन के लिए इस पॉइंट पर जो मैंने ऑरेंज से मार्क किया है और पूरा सर्कल फिल कर दिया है, इस पॉइंट पर सॉल्यूशन का vapour pressure वन के इक्वल है। अब मुझे तो टेम्परेचर चाहिए, टेम्परेचर तो एक्स एक्सिस पे है, तो बस इसी पॉइंट को नीचे तक एक्सटेंड कर देती हूँ, इसी पॉइंट को नीचे तक एक्सटेंड कर देती हूँ, वही क्या हो जाएगा मेरे पास? सॉल्यूशन का boiling point हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सॉल्यूशन का boiling point, boiling point of solution यानी कि टीबी। क्या हो जाएगा बेटा जी? टीबी हो जाएगा, है ना। तो आप देख सकते हो टीबी नॉट पहले आया, टीबी बाद में आया, है ना। टीबी नॉट पहले आया और टीबी बाद में आया, इन दोनों का डिफरेंस क्या था? डेल्टा टीबी। तो बेटा जी इन दोनों का डिफरेंस क्या हो जाएगा? डेल्टा टीबी हो जाएगा, है ना। और आप देख सकते हो ग्राफ से भी कि जो टीबी की वैल्यू है वो टीबी नॉट से बड़ी है, टीबी की वैल्यू टीबी नॉट से बड़ी है, है ना। तो कुछ भी नहीं किया, जो हमने थियोरेटिकली बात सोची थी ना कि जब हम एक solvent के अंदर non volatile solute ऐड करते हैं तो उसका boiling point बढ़ जाता है, है ना। उसी को मैंने ग्राफिकली प्रूव किया। ग्राफिकली कैसे प्रूव किया, जरा अब इस सुंदर से ग्राफ से समझने की कोशिश करते हैं। बड़ा ही क्लियर सा ग्राफ है ये, तो जरा बच्चों ध्यान से देखना। अब इस ग्राफ को फिर से बता रही हूँ ताकि कोई भी अगर आप लोगों को कंफ्यूजन है तो वो क्लियर हो जाए, है ना। देखो ये जो ऑरेंज कलर की लाइन दिख रही है ये solvent का कर्व, सॉल्यूशन का vapour pressure क्योंकि solvent से कम होता है इसीलिए वो कर्व solvent, अगर solvent का ऐसे है तो सॉल्यूशन का ऐसे आएगा, उसके नीचे आएगा, क्योंकि इसका vapour pressure ज़्यादा, सॉल्यूशन का vapour pressure कम, तो इस तरीके का कुछ आएगा। तो ये solvent का और ये सॉल्यूशन का, है ना। अब इस पॉइंट को मैंने मान लिया, जिसको मैं अब सर्कल कर रही हूँ कि ये वन एटमॉस्फेयर है। अब boiling point क्या होता है? वो टेम्परेचर जिस पे उस पर्टिकुलर solvent का vapour pressure वन एटमॉस्फेयर के इक्वल हो जाए। तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे solvent का वेपर, solvent के कर्व पे ही देखना है अगर solvent के लिए बात कर रहे हो तो, तो solvent के इस पर्टिकुलर पॉइंट पे उसका vapour pressure वन एटमॉस्फेयर के इक्वल आ रहा है, और जिस टेम्परेचर पे ऐसा होता है वो boiling point होता है। उसको नीचे तक लेके गई, क्योंकि एक्स एक्सिस पे boiling point था ना, उसको नीचे तक लेके गई, वो टीबी नॉट बन गया। सिमिलरली सॉल्यूशन के लिए देखा, सॉल्यूशन के लिए इस पॉइंट पे उसका vapour pressure वन एटमॉस्फेयर तक था। कहाँ तक था? वन एटमॉस्फेयर तक था। वो टेम्परेचर देखना था तो उसको फिर से नीचे तक लेके गई, तो ये क्या हो गया? सॉल्यूशन का boiling point हो गया, है ना। तो ये हो गया टीबी नॉट, ये हो गया टीबी। अब आप ग्राफ से देख सकते हो टीबी नॉट इधर है, टीबी इधर है, तो टीबी टीबी नॉट से बड़ा है ना, और इन दोनों का जो डिफरेंस होगा वो क्या हो जाएगा? डेल्टा टीबी, यानी कि Elevation in boiling point. क्या हो जाएगा बेटा जी? Elevation in boiling point. तो बस ये छोटा सा कर्व है, अगर पेपर में आ जाए ड्रॉ करने के लिए, या फिर पेपर में आपको वो कै-, कैसे दे सकता है बोर्ड्स में, ये ग्राफ दे देगा, आपसे पूछेगा, जैसे ये सपोज ये जो टीबी नॉट वाला पॉइंट है ना, इस पॉइंट को अगर वो ए नाम दे दे, इस पॉइंट को अगर वो बी नाम दे दे, और आपसे पूछे कि बताओ ये ए क्या है और बी क्या है, तो आप बोलोगे कि ये जो ए है ना वो प्योर solvent का boiling point है, ये ए है सपोज, ये बी है, तो ए क्या है? प्योर solvent का boiling point है, और बी क्या है? सॉल्यूशन का boiling point है। ए क्या है? प्योर solvent का boiling point, बी क्या है? प्योर सॉल्यूशन का boiling point. और ये जो बी और ए के बीच का डिफरेंस है वो है हमारे पास डेल्टा टीबी। तो ग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चन भी वो पूछ सकता है, इसीलिए मैंने इतना टाइम लगा के इसको समझाया है, है ना। जल्दी से बताओ, कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो मुझसे, जल्दी से बताइए। ऑल क्लियर? चलो बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं अब हम लोग। अब हम लोग कुछ और क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं इस Colligative प्रॉपर्टी के। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पे। देखो क्वेश्चन है कि the boiling point of benzene is 353.23 kelvin. कि बेंजीन का जो boiling point है, अब यहाँ पे बेंजीन क्या है बेटा जी, ये एक solvent है, उसका boiling point गिवन है कितना, 353.23 केल्विन, यानी कि जो टीबी की वैल्यू है ना, टीबी की वैल्यू वो गिवन है, सॉरी टीबी नॉट गिवन है 353.23 केल्विन। अब उसने बोला कि इस बेंजीन के अंदर मैंने एक नॉन वोलेटाइल solute डाला और कितना डाला, मैंने 1.80 ग्राम नॉन वोलेटाइल solute डाला, यानी कि W2 की जो वैल्यू है वो कितनी है, 1.80 ग्राम, ठीक है। और कितने बेंजीन में डाला, solvent का मास कितना है, 90 ग्राम, यानी कि जो W1 है वो कितना है, 90 ग्राम है, है ना। तो W2 कितना है, 1.80 ग्राम, W1 कितना है, 90 ग्राम। अब जैसे ही उसने बेंजीन में वो नॉन वोलेटाइल solute डाला ना, उसका boiling point बढ़ गया, बढ़ना तो था ही, और कितना बढ़ा, वो हो गया 354.11 केल्विन, यानी कि अब boiling point हो गया 354.11 केल्विन। वो बोल रहे हैं कि जो मैंने solute डाल रहा डाला है ना, उसका तुम मुझे molar mass बता दो। क्या बता दो, उसका molar mass बता दो। उसने बेंजीन के लिए केबी की वैल्यू दे दी 2.53 केल्विन किलोग्राम पर मोल, यानी कि मुझे क्या करना है, मुझे solute का molar mass कैलकुलेट करना है। क्या कैलकुलेट करना है, solute का molar mass, और वो कितना है, 2.53 केल्विन किलोग्राम्स पर मोल, ठीक है। सॉरी यहाँ पे मुझे केबी गिवन है, sorry sorry molar mass of solute यानी कि M2 की वैल्यू मुझे कैलकुलेट करनी है। मुझे केबी गिवन है 2.53 केल्विन किलोग्राम्स पर मोल। तो Colligative property में कोई hard and fast difficult question तो आता नहीं है, बाकी सब चीजें गिवन होगी और एक चीज निकालनी होगी, वही करना है यहाँ पे, है ना। देखो डेल्टा टीबी क्या होता है, केबी इंटू मोलालिटी। मोलालिटी क्या होती है, solute के मोल्स, solute के moles W2 by M2 multiplied by mass of solvent in KG, यानी कि W1 मल्टीप्लाइड बाय 1000, है ना। अब डेल्टा टीबी क्या होता है बेटा जी, TB माइनस टीबी नॉट, क्या होता है, TB माइनस टीबी नॉट। अब टीबी कितना गिवन है, 354.11 माइनस 353.23, है ना। इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास, ये आ जाएगा मेरे पास 0.88 के इक्वल। किसके इक्वल आ जाएगा, 0.88 एट के इक्वल है ना। अब ये किसके इक्वल होगा? के बी इंटू मोलालिटी के। के बी कितना है? 2.53 मल्टीप्लाइड बाय कितना solute लिया हम लोगों ने? 1.80 ग्राम, तो 1.80 डिवाइडेड बाय solute का molar mass, molar mass तो मुझे कैलकुलेट करना है ना, तो divided by M two multiplied by W one. Solvent का मास कितना है? solvent का मास है मेरे पास, अ, 90 ग्राम्स, कितना है? 90 ग्राम, तो 90, इसको ग्राम्स में तो चाहिए नहीं होता, केजी में करना होता है, तो ऊपर ऊपर 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे। और डेल्टा टी भी तो मुझे पता ही है कितना है, 0.88। अब आप भी सभी को दिख रहा होगा, बाकी काम तो बस मैथ्स का है, आपको कैलकुलेट करना है और आपके पास molar mass की वैल्यू आ जाएगी, है ना। तो कुछ भी नहीं करना, एम टू की वैल्यू निकालनी है, एम टू को इधर ले जाओ, 0.88 को इधर ले जाओ, तो यहाँ से जब आप सॉल्व करेंगे और एम टू की वैल्यू निकालेंगे तो वो आ जाएगी 58 ग्राम्स पर मोल। कितनी आ जाएगी बेटा जी? 58 ग्राम्स पर मोल, है ना। तो molar mass कितना आ गया? 58 ग्राम्स पर मोल। आपका आंसर हो गया, जो आपने non volatile solute आपने डाला था ना, उसका molar mass कितना निकला? 58 ग्राम्स पर मोल। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, सब चीजें आप लोगों को गिवन थी, बस एक चीज मिसिंग थी, वो आपको कैलकुलेट करनी थी, है ना। चलो बहुत बढ़िया, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं इसी तरीके से। अगला क्वेश्चन है कि the boiling point of water at 750 mm of Hg। अब हमें जो boiling point पता है वो 1 एटमॉस्फेयर पे पता है कितना होता है, 100 डिग्री सेल्सियस। लेकिन अब उसने मेंशन कर दिया कि ये ना 750 mm ऑफ Hg पे है और कितना है, 99.63 डिग्री सेल्सियस। यानी कि प्योर वाटर का जो boiling point है और प्योर solvent का जो boiling point होता है वो क्या होता है, टी बी नॉट। तो मैं लिख सकती हूँ कि T B naught is equal to 99.63 degree Celsius. क्या होता है, क्या है, 99.63 डिग्री सेल्सियस। अब उसने बोला कि मैं उसमें कितना sucrose डालूं, कितना उसमें sucrose डालूं कि उसका जो पानी जो है ना, जो मेरा सॉल्यूशन बने वो अब 100 डिग्री सेल्सियस पे बॉयल करने लग जाए। और अगर मैं sucrose को 500 ग्राम वाटर के अंदर डाल रही हूँ, 500 ग्राम पानी के अंदर डाल रही हूँ तो, है ना, यानी कि कितना sucrose मैं डालूं, तो फिर से डब्ल्यू टू मुझे निकालना है। यहाँ पे क्या निकालना है बेटा जी, डब्ल्यू टू निकालना है। और कितने solvent में डाल रहे हैं, 500 ग्राम में, तो डब्ल्यू वन क्या हो जाएगा, 500 ग्राम।
और डालने के बाद जो सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन का जो boiling point है वो कितना हुआ, 100 डिग्री सेल्सियस, यानी कि टीबी कितना हुआ, 100 डिग्री सेल्सियस, है ना। अब यहाँ पे मुझे केबी नहीं गिवन, केबी नहीं गिवन ना, तो केबी मैंने आपको लास्ट क्लास में भी बताया था कि एटलीस्ट पानी का तो याद करके रख लो। तो जल्दी से मुझे बताओ कि वाटर के लिए जो इबिलियोस्कोपिक constant होता है या फिर जो मोलर Elevation constant होता है उसकी वैल्यू क्या होती है, क्योंकि ये तो आप लोगों को याद होना चाहिए। पिछली क्लास में भी मैंने बताया था ना आप लोगों को, है ना। तो जल्दी से बताओ मुझे कमेंट सेक्शन में, है ना। तो देखो डेल्टा टीबी क्या होता है, K B into W two by M two multiplied by W one multiplied by thousand. अब डेल्टा टीबी क्या हो जाएगा, TB minus TB naught, यानी कि 100 माइनस 99.63। अब चाहे डिग्री सेल्सियस में हो चाहे केल्विन में हो, बात तो एक ही है, है ना। अब आप सोचोगे कि मैम इसको हम डिग्री सेल्सियस में ले रहे हैं तो इनका डिफरेंस भी तो डिग्री सेल्सियस में आएगा, नहीं। इसकी जो यूनिट होगी ना बेसिकली केबी की यूनिट। अब केबी की यूनिट क्या होती है, केल्विन किलोग्राम पर मोल। तो ये भी अप्रोक्सीमेटली केल्विन में ही, इसको हम केल्विन में, डिफरेंस तो दोनों में ही सेम आएगा ना, चाहे तुम केल्विन में ले लो चाहे तुम डिग्री सेल्सियस में ले लो, है ना। अब केबी की वैल्यू होती है पानी के लिए 0.52 केल्विन किलोग्राम्स पर मोल, है ना। तो क्या हो जाएगा, केबी की वैल्यू क्या हो जाएगी, 0.52। solute कितना डालना है वो मुझे निकालना है, sucrose का molar mass मुझे चाहिए, यानी कि मुझे M2 चाहिए sucrose के लिए। तो जल्दी से मुझे बताइए कि sucrose का molar mass क्या होता है, जल्दी से बताइए मुझे आंसर कमेंट सेक्शन में कि sucrose का molar mass क्या होता है। तो sucrose का जो molar mass होता है वो होता है 342 ग्राम्स पर मोल। कितना होता है, 342 ग्राम्स पर मोल। तो ये हो जाएगा 342 W1, यानी कि solvent का मास कितना है 500 ग्राम, और इसको केजी में करने के लिए ऊपर 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब आप देख ही सकते हो फिर से बाकी सारा काम तो गणित का है, मैथ्स का है, कैलकुलेट करो आंसर सॉल्व हो जाएगा, है ना। तो यहाँ से जब आप कैलकुलेट करोगे तो आपके पास W2 की वैल्यू आ जाएगी 121.7 ग्राम्स। क्या आ जाएगी, 121.7 ग्राम, यानी कि आपको 122 ग्राम sucrose 500 ग्राम पानी में डालना पड़ेगा अगर आपको वाटर के boiling point को, जो कि साढ़े सात सौ M M of H G पे है, उसको आपको 99.63 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचाना है। तो कितना sucrose डालना पड़ेगा, 122 ग्राम, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू 122 ग्राम sucrose आपको डालना पड़ेगा, है ना। तो ये क्वेश्चन भी बहुत सिंपल सा ही था, कुछ भी नहीं था, सारी चीजें हम लोगों को गिवन थी, बस एक चीज मिसिंग थी, वो हमें कैलकुलेट करनी थी, है ना। तो यहाँ पे जो मेरी सेकंड Colligative प्रॉपर्टी थी Elevation in Boiling Point, वो होती है खत्म। अब हम लोग चलते हैं हमारी थर्ड Colligative प्रॉपर्टी पे, जिसका नाम है Depression in Freezing Point. तो चलो मुझे बताओ कि अगर मैं एक non volatile solute, non volatile solute किस में ऐड कर रही हूँ? solvent में ऐड कर रही हूँ। किस में ऐड कर रही हूँ? solvent में ऐड कर रही हूँ, तो उसका जो Freezing point है वो बढ़ना चाहिए या फिर कम होना चाहिए? अगर मैं एक नॉन वोलेटाइल solute अगर मैं एक solvent में ऐड कर रही हूँ तो उसका Freezing point बढ़ना चाहिए या फिर कम होना चाहिए? नाम ही बता रहा है Depression, है ना, यानी कि नॉन वोलेटाइल solute को ऐड करने पर उसका Freezing point बढ़ना चाहिए या फिर कम होना चाहिए? जल्दी से बताइए आंसर। यस, इसका जो Freezing point है वो डिक्रीज होना चाहिए, बिल्कुल सही, क्योंकि नाम ही तो बता रहा है Depression, यानी कि जब solvent था उसका कुछ Freezing point था, जब solute था उसका कुछ Freezing point था, जैसे ही सॉरी जब solvent अकेला था उसका कुछ Freezing point, solvent के अंदर अब मैंने नॉन वोलेटाइल solute डाल दिया, उसका कुछ Freezing point है ना। तो बेसिकली जब सॉल्यूशन बन जाएगा तो उसका Freezing point solvent के कंपैरिजन में कम होता है। क्यों कम होता है उसको भी हम लोग समझेंगे। उससे पहले अगर मैं आपसे पूछूं कि बच्चों Freezing point होता क्या है, तो आप लोग क्या बोलोगे? जल्दी से बताइए। अगर मैं आपसे पूछूं कि Freezing point को हम लोग क्या बोलते हैं, ठीक है, तो आप लोग मुझे बोलोगे कि मैम जिस टेम्परेचर पे लिक्विड फ्रीज हो जाए, सॉलिड में बदल जाए, वो Freezing point हो गया, है ना। यही तो बोलोगे आप लोग मुझे कि जिस टेम्परेचर पे लिक्विड फ्रीज होके सॉलिड बन, बन जाए वो टेम्परेचर होता है Freezing point. लेकिन जैसे वो Boiling Point वाली डेफिनेशन फर्जी थी, ये वाली डेफिनेशन भी फर्जी है, इसको अब दिमाग से निकाल दो। Freezing point वो नहीं होता, Freezing point की डेफिनेशन कुछ और होती है। तो ज़रा समझते हैं कि Freezing point की डेफिनेशन क्या होती है, है ना। तो ध्यान से सुनना। देखो अब Freezing point पे होता क्या है, जो सॉलिड है ना बेटा जी, वो लिक्विड के साथ इक्विलिब्रियम पे होता है, है ना। सॉलिड और लिक्विड दोनों इक्विलिब्रियम पे होते हैं। जैसे Boiling Point पे लिक्विड और वेपर्स इक्विलिब्रियम पे होते हैं, वैसे ही Freezing point पे सॉलिड और लिक्विड इक्विलिब्रियम पे होते हैं। अब बच्चों Boiling Point क्या था, जब लिक्विड का vapour pressure 1 एटमॉस्फेयर के इक्वल हो जाए, उस टेम्परेचर को मैंने बोला था क्या बच्चों, Boiling Point. क्या बोला था?
Boiling point बोला था, है ना। सिमिलरली बच्चों Freezing point क्या होता है? Freezing point वो टेम्परेचर होता है, temperature at which, temperature at which freezing point, sorry, temperature at which vapour pressure of solid, क्योंकि दोनों चीजें इक्विलिब्रियम पे है ना, तो जिस टेम्परेचर पे सॉलिड का vapour pressure लिक्विड के vapour pressure के इक्वल हो, vapour pressure of solid is equal to vapour pressure of liquid, उस टेम्परेचर को हम लोग बोलते हैं Freezing point. अब आप बोलो कि मैम सॉलिड का vapour pressure कहाँ से आया, है ना। सॉलिड कोई डायरेक्टली वेपर में तो बनता नहीं है, वो तो पहले लिक्विड में जाएगा, लिक्विड से वेपर बनेंगे, है ना। तो आप लोगों के माइंड में ये क्वेश्चन आया होगा कि मैम सॉलिड के vapour pressure से क्या मतलब है, है ना। मैंने डेफिनेशन तो बोल दी कि जिस टेम्परेचर पे सॉलिड का vapour pressure लिक्विड के vapour pressure के इक्वल हो वो कहलाता है Freezing point. अब बच्चों सॉलिड के vapour pressure का क्या मतलब है, देखो बेटा जी, जब ये लिक्विड है मेरे पास, ध्यान से सुनना, जब एक लिक्विड है, लिक्विड फ्रीज हो रहा है, है ना, तो थोड़ी सी आइस बनी होगी। अगर थोड़ा सा पहले थोड़ा सा लिक्विड फ्रीज, ऐसा तो नहीं कि सारा का सारा पानी एकदम से बर्फ में बदल गया, पहले थोड़ा सा बदलता है फिर थोड़ा सा और बदलता है। आप देखते होगे जो अगर आप एक घंटे बाद देखोगे तो हाफ पानी आइस में बदल जाता है, लेकिन हाफ वाटर वैसे का वैसा ही रहता है, है ना। तो सपोज मेरे पास ये लिक्विड है और ये मेरे पास सॉलिड है, है ना। अब देखो लिक्विड तो वेपर्स में बदलेगा, अब जो लिक्विड वेपर में बदल गया, अब सपोज करो मेरे पास ये क्या है, मेरे पास वेपर्स है, क्या है, वेपर्स है। अब जो वेपर लिक्विड पे प्रेशर लगाते हैं ना, वही वेपर सॉलिड पे भी प्रेशर लगाते हैं, क्योंकि सॉलिड और लिक्विड दोनों इक्विलिब्रियम पे है, दोनों ही स्टेट साथ में एग्जिस्ट कर रही है। तो जो वेपर्स लिक्विड पे प्रेशर लगाते हैं वही वेपर्स सॉलिड पे भी प्रेशर लगाते हैं। तो जिस टाइम पे ऐसा होगा कि लिक्विड का vapour pressure और सॉलिड का vapour pressure बिल्कुल इक्वल होगा, वो टेम्परेचर कहलाता है क्या, वो कहलाता है उसका Freezing point. तो सॉलिड के vapour pressure से मेरा मतलब यही है, क्योंकि दोनों स्टेट्स इक्विलिब्रियम पे है, तो जब लिक्विड वेप-, जब लिक्विड के वेपर्स बनेंगे तो वही वेपर्स सॉलिड पे भी प्रेशर लगाते हैं, वो लिक्विड पे भी प्रेशर लगाते हैं। और जब सॉलिड का vapour pressure लिक्विड के vapour pressure के बिल्कुल इक्वल हो जाए, बिल्कुल सेम हो जाए, वो टेम्परेचर कहलाता है क्या, उसका Freezing point. क्या कहलाता है बेटा जी, उसका Freezing point कहलाता है, है ना। तो Freezing point की डेफिनेशन जो फर्जी वाली थी वो तो भूल जाओ, और इस डेफिनेशन को अपने दिमाग में रखो, बस यही एक्चुअल में डेफिनेशन है, है ना। अब आगे जाके बड़े होके किसी को बोलोगे ना कि जिस टेम्परेचर पे सॉलिड लिक्विड में बदल रहा है या फिर लिक्विड फ्रीज होके सॉलिड बन रहा है वो Freezing point है, तो नहीं, बिल्कुल गलत। फिर तुम साइंस के स्टूडेंट नहीं कहलाओगे, फिर तुम वही नौवीं दसवीं वाले बच्चे कहलाओगे। तो इसीलिए इस इंपॉर्टेंट डेफिनेशन को याद रखना, ठीक है।
अब हम लोग बात कर रहे थे solute solvent के vapour pressure की, सॉरी solvent के Freezing point की और सॉल्यूशन के Freezing point के कंपैरिजन की, ठीक है। तो इसको ना मैं ग्राफ के हिसाब से, ग्राफ के अकॉर्डिंग समझाने की कोशिश करूंगी ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए कि एक्चुअल में जब मैं एक सॉल्यूशन में non volatile solute डाल रही हूँ तो उसका vapour pressure तो कम हो ही रहा है, लेकिन उसका Freezing point भी कम हो रहा है। और बच्चों एक्चुअल में Freezing point के कम होने का रीजन यही है कि उसका vapour pressure कम हो रहा है, है ना। Vapour pressure कम हो रहा है तभी Freezing point कम हो रहा है, है ना। अब मैं ऐसा बोल तो रही हूँ, क्यों बोल रही हूँ कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा, अभी समझ में आ जाएगा, जरा इस ग्राफ के हिसाब से ध्यान से सुनना, ठीक है। तो देखो मैं यहाँ पे दो चीजों के vapour pressure के बा-, बारे में बात करूंगी, solvent के बारे में बात कर रही हूँ और बेटा जी मैं यहाँ पे सॉल्यूशन के बारे में बात कर रही हूँ, है ना। तो सॉल्यूशन के Freezing point को, solvent के Freezing point को मैंने क्या बोला, टी एफ नॉट. क्या बोला बेटा जी, टी एफ नॉट. सॉल्यूशन के Freezing point को मैंने क्या बोला, टी एफ बोला। क्या बोला, टी एफ बोला। और मैंने एक और स्टेटमेंट दे दी कि जो सॉल्यूशन का Freezing point होता है वो solvent के Freezing point से कम होता है, यानी कि टी एफ नॉट की वैल्यू टी एफ से ज्यादा होती है, टी एफ नॉट की वैल्यू टी एफ से ज्यादा होती है। कहने का मतलब सिर्फ यही है कि Freezing point of pure solvent is greater than that of solution containing non volatile solute. Ma'am बात तो बता दी, अब रीजन तो बता दो ऐसा क्यों होता है। तो चलो इसको बच्चों ग्राफ के हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं। फिर से वही ग्राफ आ गया मेरे पास, जो ग्राफ पहले boiling point के केस में पड़ा था, अब वो ग्राफ किसके केस में आ गया, अब वो आ गया, अ, हमारे पास इस Colligative property के केस में, है ना। पहले रीजन समझ लो, आगे तो चलेंगे, है ना, पहले रीजन समझ लो। देखो अब पहले मेरे पास क्या था, प्योर solvent था, और उसके बाद मैंने प्योर solvent के अंदर solute डाल दिया, तो बेटा जी क्या बन गया, सॉल्यूशन बन गया। क्या बन गया, सॉल्यूशन बन गया। तो solvent का कर्व, अब फिर से vapour pressure versus temperature curve बना रहे हैं, है ना, vapour pressure versus temperature curve बना रहे हैं। solvent ऊपर आएगा, सॉल्यूशन नीचे आएगा, solvent ऊपर सॉल्यूशन नीचे। तो ऑरेंज वाला कर्व बिल्कुल सही है, समझ में आ गया बेटा जी, बिल्कुल समझ में आ गया कि solvent का कर्व ऊपर और सॉल्यूशन का कर्व नीचे, है ना। अब देखो जब solvent फ्रीज होगा तो solvent के अंदर तो कुछ है ही नहीं, solvent तो पूरा का पूरा फ्रीज हो जाएगा, वो सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा। अब एक बहुत ही बढ़िया और बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने वाली हूँ, अ, जो कि करोड़ों में एक बात है, अगर वो समझ में आ गई तो ये पूरा जो ग्राफ है ना वो समझ में आ जाएगा। अगर उसी में ही थोड़ी सी कंफ्यूजन रही तो ग्राफ बिल्कुल भी पल्ले नहीं पड़ने वाला। तो वो बात ये है कि a solution In a solution, in a solution containing, containing non volatile solute, containing non volatile solute, जब उसको हम फ्रीज कराते हैं, एक सॉल्यूशन में दो चीजें हैं, solvent है, नॉन वोलेटाइल solute है। अब अगर मैंने इस सॉल्यूशन को फ्रीज कराया ना, तो उसमें से जो solvent है, solvent है वो तो सॉलिडिफाई यानी कि फ्रीज हो जाता है, लेकिन नॉन वोलेटाइल solute फ्रीज नहीं होता, नॉन वोलेटाइल solute फ्रीज नहीं होता। तो एक सॉल्यूशन में से solvent तो फ्रीज हो जाता है, लेकिन जो नॉन वोलेटाइल solute है ना वो फ्रीज नहीं होता, वो solvent के अंदर ही रहता है। जो बाकी के बचा हुआ solvent होगा ना उसी के अंदर रहता है। बस इतनी सी बात को याद रखो कि एक नॉन वोलेटाइल solute के अंदर सॉल्यूशन, एक सॉल्यूशन जिसमें नॉन वोलेटाइल solute है उसमें solvent तो फ्रीज हो जाएगा, लेकिन उसमें solute फ्रीज नहीं होता, लेकिन उसमें solute फ्रीज नहीं होता, है ना। अब देखो बच्चों, अब मेरे पास तीन स्टेट्स हैं, एक मेरे पास solute है, एक मेरे पास solute है बेटा जी, एक मेरे पास सॉल्यूशन है और एक मेरे पास सॉलिडिफाइड solvent है। क्या है बच्चों? सॉलिडिफाइड solvent है। तो मेरे पास तीन चीजें हैं। अब तो तीनों के ग्राफ मुझे चाहिए ना। solvent सॉलिडिफाई हो गया तो सॉलिडिफाइड solvent भी है मेरे पास, प्योर solvent भी है अपने लिक्विड फॉर्म में, और मेरे पास सॉल्यूशन भी है। दो चीजें हैं, बस तीन चीजें हैं बच्चों मेरे पास। तो इन्हीं तीजे, तीनों चीजों को मुझे समझना है और इन्हीं को मैंने ग्राफ में ड्रॉ करना है। तो solvent का ग्राफ यहाँ पे, सॉल्यूशन का ग्राफ यहाँ पे, तीसरी चीज जो यहाँ पे मिसिंग थी, जो कि गुम थी, वो थी क्या? सॉलिडिफाइड solvent. उसका ग्राफ मुझे चाहिए, उसका ग्राफ मुझे चाहिए। तो ये ग्राफ ए, ये ग्राफ बी। तो जब आप सॉलिडिफाइड solvent का ग्राफ ड्रॉ करते हो ना, तो उसका ग्राफ कुछ इस तरीके का आता है, ये जो ब्लैक लाइन दिख रही है आपको, है ना। अब ये ऐसा क्यों आता है वो आप सबको चिंता करने वाली बात नहीं है। एक ट्रिपल पॉइंट नाम की चीज होती है, बहुत मतलब डिटेल चीजें हैं ये जो आप लोग को नहीं, इतनी डीप में नहीं जाना। और एक चैप्टर भी होता है फेज इक्विलिब्रियम नाम का, जिसमें हम इन चीजों के बारे में ही पढ़ते हैं, तो इतना डिटेल में नहीं जा रहा। बस इतना समझ लो कि solvent का कर्व ऐसे है, सॉल्यूशन का कर्व उसके नीचे आता है, और जो फ्रोजन solvent है ना, अब सॉलिड का भी तो vapour pressure होता है, अभी मैंने बताया ना, तो उसका जो vapour pressure versus temperature curve आएगा, वो ये जो आपको लाइन दिख रही है, ये जो ब्लैक लाइन दिख रही है, कुछ इस तरीके का आएगा। तो पहले ऐसे फ्रोजन solvent, ये हमारा प्योर solvent और इधर सॉल्यूशन, कर्व में देख सकते हो, है ना, आसानी से दिख रहा होगा। तो ये कर्व हो गया सी का, ये किसका हो गया? सी का। तो तीन चीजें थी, तीनों को बस मैंने कर्व दिखा दिया, ये ए, ये बी, ये सी, तीनों के vapour pressure होंगे, तीनों के vapour pressure कर्व दिखा दिए। अब मुझे किससे रिलेट करना है? मुझे तो भाई Freezing point से रिलेट करना है। और Freezing point मैंने बताया था जब Vapour pressure of liquid is equal to vapour pressure of vapour pressure of solid, है ना। तो vapour pressure of liquid is equal to vapour pressure of solid. तो देखो आप जरा ध्यान से देखना, जब पहले सबसे पहले मैं किसके बारे में बात करूंगी, सबसे पहले मैं बात करूंगी freezing point of pure solvent की, प्योर solvent के Freezing point की। तो प्योर solvent का Freezing point कब होगा? जब प्योर solvent का vapour pressure solid solidified solvent के vapour pressure के इक्वल हो। तो आप देख सकते हो ये जो पॉइंट है यहाँ पे दोनों कट कर रहे हैं ना, यानी कि इस पॉइंट पे ये जो मैंने स्टार बनाया, इस पॉइंट पे solvent का vapour pressure और लिक्विड solvent का vapour pressure और सॉलिड solvent का vapour pressure सेम है ना, इस पॉइंट पे, है ना, इस पॉइंट पे सेम है दोनों। और इसके करस्पॉन्डिंग जो टेम्परेचर होगा बस वो क्या हो जाएगा, वो कुछ भी नहीं होगा बल्कि वो हो जाएगा freezing point of pure solvent. क्या हो जाएगा बेटा जी? Freezing point of pure solvent. But definition पे चल रहे हैं हम लोग, डेफिनेशन से समझ रहे हैं चीजें, है ना। तो इस पॉइंट पे ये क्या हो जाएगा, टी एफ नॉट हो जाएगा। सिमिलरली जहां पे ये सॉल्यूशन का vapour pressure, सॉल्यूशन का vapour pressure, सॉल्यूशन का vapour pressure सॉलिड solvent के vapour pressure के इक्वल होगा, इस पॉइंट पे इक्वल होगा ना, जो मैंने हरा हरा किया है बिल्कुल बड़ा सा गोला गोला सा, है ना, इस पॉइंट पे दोनों के vapour pressure इक्वल है। इसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो टेम्परेचर होगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा सॉल्यूशन का Freezing point. क्या हो जाएगा बेटा जी? सॉल्यूशन का Freezing point, है ना। तो आप देख सकते हो solvent का vapour pressure, जब solvent का vapour pressure, solvent का vapour pressure जब फ्रोजन, जब ये लिक्विड solvent का vapour pressure सॉलिड solvent के इक्वल आया, उस टेम्परेचर पे मैंने क्या बोल दिया, freezing point of pure solvent, यानी कि टी एफ नॉट। और जब सॉल्यूशन का vapour pressure फ्रोजन सॉलिडिफाइड के इक्वल आया तो उसको मैंने बोल दिया टी एफ, है ना। अब मुझे देख के बता दो ग्राफ में से कि टी एफ बड़ा है या फिर टी एफ नॉट बड़ा है। ग्राफ में से देख के बता सकते हो कि टी एफ बड़ा है या फिर टी एफ नॉट बड़ा है। टी एफ इधर है, टी एफ नॉट इधर है, इधर की तरफ एक्स एक्सिस है ना। ऑब्वियस ही बात है कि टी एफ नॉट बड़ा है। अगर टी एफ नॉट बड़ा है तो आप कह सकते हो ना कि प्योर solvent का Freezing point, प्योर solvent का Freezing point सॉल्यूशन के Freezing point से ज्यादा है, सॉल्यूशन के Freezing point से ज़्यादा है। तो प्योर solvent का Freezing point सॉल्यूशन के Freezing point से ज़्यादा है, ये हमने ग्राफ से प्रूफ कर दिया अब, है ना। और ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसीलिए हुआ क्योंकि solvent का कर्व ऊपर था तो उसका Freezing point पहले आ रहा था, सॉल्यूशन का कर्व इधर था तो उसका Freezing point बाद में आ रहा था, इसीलिए तो हुआ। और वो क्यों हुआ? vapour pressure की वजह से। solvent का vapour pressure ज़्यादा तो इसी वजह से उसका Freezing point भी ज़्यादा, सॉल्यूशन का vapour pressure कम तो उसका Freezing point भी कम। तो vapour pressure ही है जो कि Freezing point को भी समझा रहा है और वो boiling point को भी समझा रहा है, हर चीज़ को वो समझा रहा है, है ना। तो यहाँ से हमें पता लगा कि जब मैं एक प्योर solvent के अंदर एक non volatile solute ऐड करती हूँ, उसकी वजह से जो सॉल्यूशन का Freezing point हो जा होता है वो क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। अगर पानी पहले ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे फ्रीज कर रहा है, उसमें मैं कोई नॉन वोलेटाइल solute डाल दूँ, जैसे कि मैं उसमें सपोज sucrose डाल दूँ, उसमें मैं सोडियम क्लोराइड डाल दूँ, तो उसका उसका Freezing point अब ज़ीरो डिग्री नहीं रहेगा, वो ज़ीरो डिग्री से नीचे गिर के माइनस पाँच माइनस दस हो जाएगा, है ना। उसका Freezing point डिक्रीज हो जाएगा। अब सपोज कोई लिक्विड है, सपोज कोई भी हमारे पास solvent है, सपोज वो 20 डिग्री पे क्या करता है, फ्रीज करता है, कोई भी है सपोज वो 20 डिग्री पे फ्रीज करता है। अब अगर मैं उसमें नॉन वोलेटाइल solute डाल दूं तो वो 20 डिग्री से कम पे फ्रीज होगा या फिर वो ज़्यादा पे फ्रीज होगा? जल्दी से बताइए मुझे आंसर। अगर मेरे पास एक solvent है, उसमें मैं नॉन वोलेटाइल solute ऐड कर दूं तो वो 20 डिग्री से कम पे फ्रीज होगा या फिर 20 डिग्री से ज़्यादा पे फ्रीज होगा? जल्दी से बताइए। कम पे फ्रीज होगा ना, क्योंकि नॉन वोलेटाइल solute क्या करता है, Freezing point को कम कर देता है, है ना। तो अगर अब मैं देखूं Depression in Freezing point, क्या देख रही हूं, Depression in Freezing point. तो Depression in Freezing point क्या हो जाएगा, अब ज्यादा किसका है, प्योर solvent का, यानी कि freezing point of pure solvent minus freezing point of solution, minus freezing point of solution. अब प्योर solvent का Freezing point क्या होता है, टी एफ नॉट, तो ये हो जाएगा T F naught minus T F, T F naught minus T F, यानी कि Depression को हम लोग क्या बोलेंगे, डेल्टा टी एफ। और यही क्या होती है मेरी Colligative property कि delta T F is equal to T F naught minus T F. क्या होती है? T F naught minus T F. अब क्योंकि Colligative properties किस पे डिपेंड करती है, किस अमाउंट ऑफ solute कितना डाल रहे हैं, तो जितने भी साइंटिस्ट थे जो भी इस पे काम कर रहे थे उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स किए और उन्होंने देखा कि ये जो डेल्टा टी एफ होता है ये किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, सॉल्यूशन की मोलल कॉन्सेंट्रेशन के, सॉल्यूशन की मोलालिटी या फिर उसकी मोलल कॉन्सेंट्रेशन के। तो जब भी हम यहाँ पे प्रोपोर्शनैलिटी constant हटाते हैं तो कोई ना कोई constant आता है, तो क्या आ जाएगा, delta T F is equal to फिर से के, और क्योंकि Freezing point के बारे में बात कर रहे हैं तो के एफ मल्टीप्लाइड बाय मोलालिटी, क्या हो जाएगा, के एफ मल्टीप्लाइड बाय मोलालिटी, है ना। अब मोलालिटी को फिर से मैं लिख सकती हूँ जैसे पहले लिखा था, K F is equal to molality यानी कि number of moles of solute by mass of solvent in KG, mass of solvent in KG, है ना। तो number of moles of solute क्या है, number of moles of solute क्या होते हैं, फिर से W two by M two, mass of solvent क्या होता है, W one multiplied by thousand, क्या होता है, मल्टीप्लाइड बाय थाउजेंड। तो ये तीन फॉर्मूलाज आ गए, बस इन्हीं तीन फॉर्मूलाज को दिमाग में रखना है, formula number one, formula number two, formula number three. और डेल्टा टी एफ को भी लिख सकते हो T F naught minus T F. तो इन्हीं तीन फॉर्मूलाज को दिमाग में रखना है और सब कुछ सॉल्व करते जाना है, है ना। अब आप सभी को पता होगा, अगर मैं पानी की यानी कि वाटर के बारे में बात करूं तो वाटर का Freezing point कितना होता है, वो होता है जीरो डिग्री सेल्सियस। तो T F naught is equal to zero degree Celsius, कितना होता है, जीरो डिग्री सेल्सियस, है ना। अब वही फिर से अगर मैं इस के एफ की बात करूं तो के एफ, अब क्योंकि Depression होता है ना, तो इसीलिए इसको हम लोग बोलते हैं मोलल Depression constant. क्या बोलते हैं, मोलल Depression constant, या फिर इसको हम लोग बोलते हैं क्रायोस्कोपिक constant. केबी को बोलते हैं बच्चों इब्यूलियोस्कोपिक constant, लेकिन केएफ को हम लोग बोलते हैं क्रायोस्कोपिक constant. क्या बोलते हैं, क्रायोस्कोपिक constant, है ना। अब देखो, अब फिर से अगर मुझे केएफ की यूनिट के बारे में बात करनी हो तो डेल्टा टी एफ क्या होता है, केएफ मल्टीप्लाइड बाय मोलालिटी, और केएफ क्या हो जाएगा, delta T F by molality, delta T F by molality. अब डेल्टा टी एफ का क्या होगा, टेम्परेचर डिफरेंस किसमें होता है, कैल्विन में, तो कैल्विन क्या हो जाएगा? कैल्विन। मोलालिटी की यूनिट क्या होती है? मोल पर केजी। तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी? के एफ की यूनिट क्या हो जाएगी? मोल पर केजी ऊपर चला जाएगा तो क्या बन जाएगा? मोल इनवर्स केजी। तो क्या हो जाएगा के एफ? कैल्विन, क्या हो जाएगा? कैल्विन किलोग्राम्स पर मोल। के एफ की यूनिट क्या हो जाएगी? कैल्विन किलोग्राम्स पर मोल। और के एफ किस पे डिपेंड करता है? It is again nature of solvent. Solvent के नेचर पे डिपेंड करता है कि हम लोग solvent क्या ले रहे हैं। तो बेसिकली के एफ किस पे डिपेंड करता है? solvent के नेचर पे डिपेंड करता है कि हम लोग solvent क्या ले रहे हैं। अलग-अलग solvent के लिए अलग-अलग के एफ की वैल्यू याद करनी होती है, है ना। अलग-अलग solvent के लिए अलग-अलग के एफ की वैल्यू आपको गिवन होगी, लेकिन आप लोगों को पानी के लिए तो जरूर याद करके रखना है ना। जैसे पानी के लिए के बी याद किया था 0.52 कैल्विन किलोग्राम पर मोल, है ना। वैसे ही वाटर के लिए जो आपका मोलर Depression constant या फिर जो के एफ की वैल्यू होती है वो होती है 1.86 कैल्विन किलोग्राम्स पर मोल। बस पानी के लिए याद कर लेना, बाकी कोई भी solvent आएगा तो वो आप लोगों को गिवन होगा, है ना। तो ये थी हमारी second colligative property, depression in freezing point. देखो सब कुछ सेम है, सब कुछ सेम है। आपको ये भी पता लग गया होगा कि delta T F is equal to K F into M, delta T B is equal to K B into M. लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों non volatile solute में डालने पर Freezing point कम हो रहा है, वो जानना जरूरी है, है ना। और उसके अलावा ये ग्राफ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोनों प्रॉपर्टीज के लिए, क्योंकि अभी तक क्वेश्चन नहीं आया, वैसे तो ग्राफ से रिलेटेड हो सकता है वो आपको दे दे। तो ये टी एफ नॉट था, ये टी एफ था, तो इनका डिफरेंस क्या हो जाएगा, डेल्टा टी एफ हो जाएगा। तो इस तरीके से पूछ सकता है ग्राफ में कि ये क्या है, ये क्या है, है ना। तो ग्राफ आपको पता होना चाहिए कि एक्चुअल में ये ग्राफ कहना क्या चाह रहा है, और कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पर्सपेक्टिव से ये ग्राफ बहुत ही ज़्यादा वेरी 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 इंपॉर्टेंट, तो इसलिए बिल्कुल भी मत छोड़ना, है ना। अभी तक हम लोगों ने इनके बारे में डिस्कस किया, अब इसके क्वेश्चंस बचे हैं वो अगली क्लास में कंटिन्यू करेंगे। और उसके बाद जो अगली Colligative property है ऑस्मोटिक प्रेशर, वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे अगली क्लास में। तो बच्चों मिलते हैं अगली क्लास में। अब अगली क्लास आप लोगों की फ्राइडे को होगी रात को 8 बजे। तो मिलते हैं अगली क्लास में। बाय बाय बच्चों, टेक केयर, गुड नाइट।